जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, A does half as much as work B in three fourth of the time taken by B. तो पहले इसी को समझते हैं। यहाँ पर मुझे ए दे रखा है और यहाँ पर मुझे बी दे रखा है। माना कि बी ना किसी काम को ना एक दिन में कंप्लीट करता है, ठीक है। फिर इसने क्या कहा गया है, देखो यहाँ पे ध्यान से समझना, A does half as much work as B in three four time, कि अगर बी का मैं थ्री फोर टाइम निकालूं, ये निकालूं, तो ए कितना करता है, वो आधा काम करता है। तो अगर ए से मुझे पूरा काम करना है तो तीन बटे में चार मेरा ये आ जाएगा, यानी कि ए जो है वो पूरा काम करने में कितना टाइम लेगा आपका, सिक्स बाय में फोर, यानी कितना हो जाएगा थ्री बाय में टू। तो ये ए जो है लेगा वो कितना three by two, three by two लेगा। एलसीएम निकालेंगे तो कितना आएगा आपका थ्री, ये कितना हो जाएगा आपका टू यूनिट, और ये कितना हो जाएगा आपका थ्री यूनिट। तो इसका मतलब थ्री बाय में टोटल यूनिट फाइव से डिवाइड करूँ तो ये कितना होना चाहिए मेरा एटीन, मुझे कहा गया है एटीन करने के लिए। तो इससे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थर्टी से, और जिससे से मल्टीप्लाई करो उससे बी को मल्टीप्लाई कर दो, तो इसका मतलब कितना आ जाएगा आपका थर्टी डेज। तो बी इस पूरे काम को कंप्लीट करने में कितना टाइम लेता है, वो थर्टी डेज लेता है, यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आएगा। जय हिंद, जय।